हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बहुत बड़ी खबर और एक बहुत ज़रूरी जानकारी लाए हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि जो बात हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं वो अगर आपको पता नहीं होगी तो आप बहुत बड़े खतरे में पड़ सकते हैं। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें बिना स्किप किए। आप बहुत सारे वीडियो में बहुत सारा टाइम लगाते हैं, इसमें बिल्कुल कुछ सेकंड का टाइम लगाइए और इस जरूरी जानकारी को जान लीजिए जो कि फूड डिपार्टमेंट की तरफ से और अमेरिका के साइंटिस्टों की तरफ से आया है। जैसा कि आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर कि आलू को भूल से भी fridge में ना रखें, हो सकता है कैंसर का खतरा। जी हाँ दोस्तों, ये कोई फेक न्यूज नहीं है, बल्कि आपको ये न्यूज सभी ट्रस्टेड न्यूज चैनल की वेबसाइट पर मिल जाएगा। आइए आपको फटाफट से बता देते हैं ये पूरी जानकारी। और दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में, परिवार में शेयर जरूर करें ताकि ये बात सबको पता चल जाए और हर कोई चौकन्ना हो जाए। दोस्तों खाने पीने की चीजों को लंबे समय तक अच्छा रखने के लिए उन्हें हम fridge में रख देते हैं। किचन के गैजेट के रूप में देखें तो fridge बेहद ही काम की चीज है जो खाने को स्टोर करने में अच्छा खासा मदद करती है और खाने को बर्बाद होने से बचाती है। लेकिन fridge का ठंडा तापमान कई तरह की बीमारियों को संकेत देता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि खाने पीने की ऐसी कई चीजें हैं जिन्हें आपको भूल से भी fridge में नहीं रखना चाहिए। उन्हीं में से एक है आलू यानी पोटैटो। आखिर क्यों? बहुत बड़ा सवाल है कि आलू को आखिर fridge में क्यों नहीं रखना चाहिए। तो आइए आपको फटाफट से बताते हैं। दोस्तों जब आप आलू को fridge में रखते हैं तो fridge का ठंडा तापमान आलू में मौजूद स्टार्च को शुगर में बदल देता है। यह शुगर आगे फिर रिएक्ट होती है और खतरनाक केमिकल में तब्दील हो जाती है। साइंटिस्टों के मुताबिक जिससे कई तरह का कैंसर होने का खतरा रहता है। फूड स्टैंडर्ड एजेंसी द्वारा करवाई गई एक स्टडी के मुताबिक fridge में रखे आलू को जब बेक या फ्राई किया जाता है तो आलू में मौजूद शुगर कंटेंट आलू में मौजूद एमिनो एसिड एस्पेरेगिन के साथ मिक्स हो जाता है। इन सब के मिलने से एक एक्रोलामाइड नाम का केमिकल उत्पन्न होता है। ये केमिकल बहुत ही खतरनाक होता है। इस केमिकल का इस्तेमाल पेपर बनाने में, प्लास्टिक बनाने में, यहाँ तक कि कपड़ों को डाई करने में भी किया जाता है। अमेरिकन कैंसर सोसाइटी की माने तो जिन भी चीजों में स्टार्च पाया जाता है और जब वो फ्राई किए जाते हैं या बेकिंग किए जाते हैं तो उच्च तापमान में चला जाता है और बिल्कुल ठंडे से गर्म तापमान में आने की वजह से आलू के अंदर एक्रोलामाइड नाम का केमिकल पैदा होता है। इस केमिकल पर 2002 से बहुत सारी स्टडी हुई है कि जो इस तरह के आलू होते हैं जिनमें ये केमिकल पाया जाता है तो इन आलू का सेवन करने से अलग अलग तरह के कैंसर होने का खतरा बहुत ज्यादा रहता है। तो एक बेहद जरूरी जानकारी थी सभी के लिए। तो आगे से कभी भी आलू को अपने fridge में ना रखें ताकि उसमें ये खतरनाक केमिकल पैदा ना हो। और वीडियो को लाइक कर दें और इस खबर को अपने सभी दोस्तों, परिवार में, रिश्तेदारों में शेयर कर दें ताकि वो भी सतर्क हो जाएं। रोजाना इसी ताजा खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाएं। Thanks for watching.